दोस्तों, इन दिनों आपने देखा होगा कि जो आपका निफ्टी, बैंक निफ्टी है या तो कोई भी मार्केट हो तो वो साइडवेज रहता है। तो ऐसे में जो ऑप्शन बायर होते हैं उनके लिए बहुत डिफ़िकल्ट जाता है कि यहाँ पर प्रॉफिट कमाना, क्योंकि टाइम डिके होता है। That's why यहाँ पर मोस्ट ऑफ जो रिटेल ट्रेडर होते हैं या तो नोविस ट्रेडर होते हैं वो यहाँ पर अपना पैसा लूज करते हैं। लेकिन इसी के कंपेयर में जो एक्सपीरियंस ट्रेडर होते हैं, जो कंसिस्टेंट प्रॉफिट कमाते हैं, तो वो कैसे कमाते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इसके अलावा इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी पावरफुल Trading स्ट्रैटेजी दूंगा जिसे बिग बार Trading स्ट्रैटेजी कहते हैं, जिसे आप सिर्फ ऑप्शन में नहीं बल्कि स्टॉक में भी आप Trading करते हैं तो भी उसमें आप पैसा कमा सकते हैं। सिर्फ आपको इसके कुछ सिंपल रूल्स है उसको फॉलो करना है। आप अगर बिगिनर है और ऐसे साइडवेज मार्केट में मोस्ट ऑफ टाइम जो है तो जो ट्रेडर होते हैं, ऑप्शन बायर होते हैं, उनका पैसा यहाँ पर लूज होता ही है। तो ऐसे में आप ऐसे मार्केट में कैसे पैसा कमा सकते हैं ये हम सीखने वाले हैं। और ये बहुत हाई प्रोबेबिलिटी स्ट्रैटेजी है। आपने देखा होगा कि यहाँ पर ऑलमोस्ट जो ट्रेडर होते हैं, जो जिनको नॉलेज नहीं होता है वो यहाँ पर पैसा लूज करते हैं। तो उसके पीछे का रीज़न यही है कि उनको मार्केट का जो स्ट्रक्चर होता है उसके बारे में उनको पता नहीं होता है कि ऐसे मार्केट में, साइडवेज मार्केट में कैसे यहाँ पर Trading करनी है। और वो उनको पता ना होने की वजह से ये जो सेटअप है वो ऑलमोस्ट हर दिन बनता ही है, फिर वो कोई भी मार्केट हो, लेकिन नॉलेज ना होने की वजह से वो लॉस करते हैं। और आप भी अगर अपना पैसा साइडवेज मार्केट में लूज कर रहे हैं या तो आपको पता नहीं चल रहा है कि ऐसा क्यों होता है और साइडवेज मार्केट से कैसे प्रॉफिट कमाया जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है विदाउट स्किप किए हुए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो सेटअप है तो ये आपने कब इसको इस्तेमाल करना है और उसका क्राइटेरिया क्या है। उसके अलावा आपने जो है तो स्ट्रिक्ट रिस्क मैनेजमेंट जो है तो उसको फॉलो करना ही करना है। आप अगर Trading में रिस्क मैनेजमेंट फॉलो नहीं करते हैं तो ये, ये गेम आपको यहाँ पर जो है तो सर्वाइव करने नहीं देगा। तो आपने इसको सबसे पहले तो ध्यान में रखना है। उसके बाद में ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये सेटअप बनता कहाँ पर है, कैसे बनता है। उसके बाद में मैं आपको प्रैक्टिकल चार्ट पर लेके जाता हूँ और बताता हूँ कि आपने कब ये करना है, इसको एग्जीक्यूट कब करना है आपके ट्रेड को।
तो सबसे पहले आपने क्या करना है, समझो ये जो आपका मार्केट जो है तो ऐसा एक रेंज में ऐसे कंसोलिडेट करना चाहिए, यानी कि एक ऐसी थोड़ी रेंज कंसोलिडेट करनी चाहिए। वो दो चार पाँच बार यानी कि दो चार पाँच कैंडल स्टिक या तो जितनी ज़्यादा रहेगी उतनी ज़्यादा हमारे फ़ायदे के लिए है। तो आपने सबसे पहले ऐसे अगर ये सेटअप बनता है, ये हर दिन बनता है, इसके मैं आपको प्रैक्टिकल भी बताऊंगा डे वाइज कि ये कहाँ पे कैसे बनता है। तो ऐसे आपने सेटअप ये बनने देना है। उसके बाद में आपने क्या करना है कि इसको जो है तो ये जो रेंज है इसको मार्क कर लेना है और उसके बाद में आपने एक बार ऐसा ढूंढना, यानी कि जो कैंडल स्टिक है ये जो रेंज है तो जो बड़ा जो बार है यानी कि बिग बार, ये स्ट्रैटेजी का नाम उसी के लिए है कि बिग बार स्ट्रैटेजी। तो ये जो बार यानी कि जो कैंडल स्टिक है, जो Candlestick Pattern है, इस Candlestick Pattern ने एक तो उसने ऊपर या तो नीचे की तरफ, इसको आपने ध्यान में रखना है, ऊपर या तो नीचे की तरफ इसने ब्रेक करना चाहिए। वो कैसे करना चाहिए, समझो ये जो सेटअप यहाँ पे बना तो इसको एक तो ऊपर या तो नीचे, जैसा मैंने आपको बताया, ऊपर या तो नीचे इसने जो बार है तो इसने ब्रेक करना चाहिए या तो नीचे की तरफ। तो यहाँ पे आपकी एंट्री कहाँ पर हो जाएगी, आपकी एंट्री हो जाएगी, समझो अगर आ, मार्केट जो है तो ये नीचे ब्रेक करता है तो आपकी एंट्री, ये जो बार है ये क्लोज होने के बाद में आपकी एंट्री हो जाएगी यहाँ पर। ये क्या हो गई आपकी, यहाँ पर एंट्री हो गई, यानी कि शॉर्ट एंट्री हो गई ये एंट्री। और आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे हो जाएगा वो मैं आपको बता बता देता हूँ। आपका स्टॉप लॉस ये जो जिस बार ने इसको बिग बार ने जो ब्रेक किया है उसके ऊपर आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा, यानी कि इसके ऊपर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका स्टॉप लॉस, ये एस एल। और आपका जो टारगेट है तो टारगेट कम से कम जो है तो वन is to आपने, और इसमें उससे भी ज़्यादा हो जाता है या अचीव हो जाता है, लेकिन आपने ध्यान में रखना है आपका टारगेट जो है तो वो कम से कम क्या होना चाहिए, वो कम से कम होना चाहिए वन is to का, यानी कि आपने यहाँ पर एंट्री कर ली और आपका जो टारगेट है, आपका स्टॉप लॉस यहाँ तक आ गया तो आपका टारगेट कितना हो जाएगा वन is to के हिसाब से आपने ध्यान में रखना है।
समझो इतना हो जाएगा, इतना। और ये इजीली यहाँ पर अचीव हो जाता है, इसको आपने ध्यान में रखना है। उसके अलावा वैसे ही अगर समझो मार्केट क्या करता है कि मार्केट अगर समझो ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो वो कैसे, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो समझो ये सेटअप ऐसे बना, इसको आपने क्या करना है कि इसको आपने पहले तो ऐसे रेंज को मार्क कर लेना है और जैसे ही ऊपर की तरफ यानी कि इस इस तरफ इस तरफ ऊपर की तरफ जैसे ही एक जो बिग बार होता है वो जैसे ही इसको क्रॉस करेगा तो आपने यहाँ पर जो है इस बार क्लोज होने के बाद में यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पे लॉन्ग जाना है, यानी कि लॉन्ग एंट्री करनी है, लॉन्ग। और आपका स्टॉप लॉस ये जो बार है इसके ठीक नीचे यानी कि यहाँ पर जो है तो आपका क्या हो जाएगा, आपका ये सेल हो जाएगा, यानी कि स्टॉप लॉस हो जाएगा। और उसके बाद में आपका यहाँ पर रिस्क रिवार्ड के हिसाब से अगर देखेंगे आप तो रिस्क रिवार्ड समझो यहाँ पर आपने एंट्री कर ली, आपका स्टॉप लॉस इस बार के नीचे यहाँ पे हो जाएगा और कम से कम टारगेट जो है तो वो वन इस टू के हिसाब से आपने इसको लेना है, इससे ज़्यादा भी अचीव हो जाता है, इसको आपने ध्यान में रखना है। तो ये तो हुआ सेटअप का। ये जो स्ट्रैटेजी है तो इसको हम अब प्रैक्टिकल चार्ट पर देखते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि ऐसा एरिया यहाँ पर थोड़ा आपने डिसिप्लिन फॉलो करना है और यहाँ पर इसको फाइंड करना है। ये यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये कब का है, ये तेईस अगस्त 2023 का चार्ट है। यहाँ पर देखते हैं तो ये निफ्टी का आपने ये यहाँ पर आइडेंटिफाई कर लिया। अब आपकी एंट्री, ये जो बिग बार मैंने कहा, ये बिग बार, तो इस बिग बार क्लोज होने के बाद यहाँ पर एंट्री हो जाएगी। आपका स्टॉप लॉस जो है तो वो कहाँ पर आ जाएगा, आपका स्टॉप लॉस इस बार के नीचे आ जाएगा। और आपकी जो रिस्क रिवार्ड है उसको फॉलो करते हुए आपने क्या करना है कि इस लेवल पे आपने एंट्री कर ली, आपका स्टॉप लॉस इतना हो जाएगा और कम से कम आपने वन इस टू के हिसाब से आपने यहाँ पर ये करना है। और यहाँ पर अगर देखते हैं तो ये जो आपका रिस्क रिवार्ड है ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद में वैसे हम थोड़ा पीछे जाते हैं और इस स्ट्रेटजी को हम बैक टेस्ट करते हैं। आपने भी इसको बैक टेस्ट करना है ताकि आपको जो है तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है आपने। तो इसको आपने ध्यान में रखना है, जब तक आप इसको थोड़ा बैक टेस्ट नहीं करेंगे तो ये आपको इसकी जो इम्पोर्टेंस है ये समझ में नहीं आएगी।
तो यहाँ पे अगर देखते हैं आप, यहाँ पर भी मार्केट ने, ये ऐसा नहीं है कि दिन में सिर्फ एक बार होता है, दो तीन बार भी ये जो सेटअप है तो ये आपको मिलता है। यहाँ पे अगर देखेंगे आप इस लेवल पे, तो यहाँ पे जितना ज़्यादा कंसोलिडेट करेगा मार्केट तो उतना ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर देखेंगे ये मार्केट ने कंसोलिडेट किया, ये अब तक ये जो बार है यहाँ पर इस बार की साइज़ देखेंगे, इतना बड़ा बार तो यहाँ पे कहीं पे भी नहीं बना है। यहाँ पर इस बॉक्स में देखेंगे तो आपकी एंट्री कहाँ पर हो जाएगी, आपकी एंट्री हो जाएगी ये जो बार है ये वाला, तो ये क्लोज होने के बाद में आपकी एंट्री इस लेवल पे हो जाएगी। आपका स्टॉप लॉस जो है तो वो स्टॉप लॉस आपका यहाँ पर आ जाएगा और वन इस टू यानी कि वन इस टू का रिस्क रिवार्ड फॉलो करते हुए आपका टारगेट वो डबल होना चाहिए, इसको अपने ध्यान में रखना है। वो कितना हो जाएगा ये और ये यहाँ पर ये अचीव हो गया ऑलरेडी, यहाँ पर ये हो जाता है। लेकिन ये सेटअप एक ही बार नहीं बनता है, मैं आपको और इसके एग्जांपल कुछ बताता हूँ और आपने भी इसको बैक टेस्ट करना है। वैसे ही यहाँ पर अगर देखते हैं, यहाँ पर भी एक बना है, ये हमने क्या किया, इसको मार्क कर लिया। ये जो कैंडल बन रही है ये कुछ नहीं, असल में ये कंसोलिडेशन होता है और इतनी बड़ी कैंडल जो है तो अभी तक तो नहीं बनी है और आपकी एंट्री इस बार पे हो जाएगी। आपका जो स्टॉप लॉस है तो ये इस बार के नीचे हो जाएगा आपकी, और वन इस टू के रिस्क रिवार्ड के हिसाब से आपने इसको ये करना है, आपका जो प्रॉफिट है तो वो बुक करना है। उसके बाद में हम ऐसे कितने मैं आपको ऐसे हज़ार ये बता दूंगा कि ये सेटअप कैसे बनता है, क्या बनता है। अब इस एग्जांपल में देखेंगे ये 8 अगस्त 2023 का निफ्टी का चार्ट है। यहाँ पे अगर देखते आप तो यहाँ पर ये कंसोलिडेशन देखेंगे तो इसको आपने मार्क करना है, ये आपने मार्क कर लिया। अब आपकी एंट्री कहाँ पर हो जाएगी ये आपने ध्यान में रखना है। इस जो आपने जो लेवल यहाँ पे जो ये मार्क किया है कंसोलिडेशन का एरिया, तो इस कंसोलिडेशन के एरिया को इस बिग बार ने जो है ये तो इसने ब्रेक किया है, तो आपकी एंट्री कहाँ पर हो जाएंगी, ये जो बिग बार है ये क्लोज होने के बाद में आपकी एंट्री हो जाएगी, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे और वन इस टू के रिस्क रिवार्ड के हिसाब से आपने प्रॉफिट बुक करना है। वैसे ही यहाँ पर आ जाएंगे, ये 7 अगस्त 2023 का चार्ट है। अब यहाँ पर देखेंगे तो इसको हमने ये मार्क कर लिया, ये कंसोलिडेशन हुआ। अब तक तो इतना बड़ा जो ये बिग बार है तो यहाँ पर तो यहाँ पर कहीं पे भी नहीं बना है, तो ये जो बिग बार है इसने इसको ब्रेक किया, आपका स्टॉप लॉस इसके नीचे आ जाएगा, एंट्री यहाँ पर हो गई और वन इस टू का रिस्क रिवार्ड के हिसाब से ये आपका टारगेट अचीव हो गया। And that's it guys in this video. ये तो मेरे कोर्स के अलावा ये तो मेरी हाई प्रोबेबिलिटी स्ट्रैटेजी है, लेकिन मेरे पूरे कोर्स में मैं आपको ये तो मैंने आपको रेडीमेड सेटअप दे दिया, लेकिन आप अगर खुद समझकर Price Action सीखकर पिवट पॉइंट, सीपीआर इनके बारे में जो डीप में कंसेप्ट है उनको सीखना चाहते हैं, उसके अलावा आप अगर lot sizing, risk management, trading psychology इन सब को मास्टर करके यहाँ पर Stock Market में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप मेरे कोर्स को ज्वाइन करने के बारे में भी आप सोच सकते हैं। इसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, उसके ऊपर क्लिक करके आप इसके डिटेल चेक कर सकते हैं। मुझे व्हाट्सएप या तो ईमेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। So thanks for watching, see you in the next video.